Welcome दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल ITI Tuition में। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप भी कोपा ट्रेड का जो है एग्ज़ाम देने वाले हैं 16 तारीख से लेकर 31 तारीख के बीच में, तो आप सभी के लिए यह वीडियो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आज के वीडियो में मैं जो क्वेश्चन बताने जा रहा हूँ ये आप सभी के एग्ज़ाम में जो है हंड्रेड परसेंट आने के जो है चांसेस हैं। यही क्वेश्चन जो है आप सभी के एग्ज़ाम में जो है आएंगे, तो आप सभी जो है वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए। और यह पेपर जो है इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज में जो है पेपर यहाँ पर आप सभी को बताने जा रहा हूँ, तो सभी क्वेश्चन को आप सभी यहाँ पर रट लीजिएगा, क्योंकि यही जो है सभी क्वेश्चन जो है आप सभी के एग्ज़ाम में आएंगे। ये हंड्रेड परसेंट जो है मान के चलिएगा, आप सभी के एग्ज़ाम में जो है ये क्वेश्चन ज़रूर आपको जो है देखने को मिल जाएंगे। तो वीडियो को जो है कंप्लीट देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, आप सभी देख सकते हैं, which software interface the major hardware component of the computer with OS, यानी कि कौन सा सॉफ्टवेयर ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ जो है कंप्यूटर के प्रमुख हार्डवेयर घटकों को जो है इंटरफेस करता है। तो ये कौन सा जो है हार्डवेयर होता है, तो कौन सा सॉफ्टवेयर होता है, कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम होता है जो कंप्यूटर्स के साथ जो है हार्डवेयर को इंटरफेस करता है, तो ये होता है बायोस होता है। बायोस का जो पूरा नाम होता है बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम होता है। बायोस का पूरा नाम क्या होता है? बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम इसका पूरा नाम होता है। डॉस का अपने पूरा नाम होता है डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम। चलिए बात करते हैं यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन की। तो सेकंड क्वेश्चन आप सभी देख सकते हैं, दूसरा क्वेश्चन पूछा गया है, where does the pin application stand Windows operating system, यानी कि विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम में पिन किया गया एप्लीकेशन जो है कहाँ पर रहता है। तो ये कहाँ पर रहता है, तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है इसका है ऑप्शन नंबर डी, ये जो है टास्क बार में चला जाता है। जो भी आप सभी एप्लीकेशन को पिन किए रहते हैं ये सभी जो है टास्क बार में होते हैं। कंप्यूटर की जो सबसे नीचे वाली स्क्रीन होती है जिसमें आपने देखा होगा होम बटन होता है, और इसके बाद जितने भी है आपके पास ऐप खुले हुए होते हैं वे सभी जो है टास्क बार में दिखाई देते हैं। ऐसा आपका स्क्रीन हो गया, और जो सबसे नीचे होता है टास्क बार होता है।
अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर तीसरा क्वेश्चन क्या पूछा गया है, मैं इसे छोटा कर लेता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं तीसरा क्वेश्चन है, वॉइस कमांड से कंप्यूटर को नियंत्रित करने के लिए आपकी कंप्यूटर सेटिंग को एडजस्ट करने के लिए कंट्रोल पैनल में कौन सा टूल इस्तेमाल किया जाता है? तो यहाँ पर जो है कौन सा टूल का इस्तेमाल करते हैं? तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का है option number D, D option जो है यहाँ पर करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर चौथा यहाँ पर पूछा गया है, ऑपरेटिंग सिस्टम का कार्य क्या होता है? ऑपरेटिंग सिस्टम का कार्य जो है क्या होता है? कैलकुलेशन करना यानी कि जोड़ना घटाना, वर्ड की प्रोसेसिंग करना, ड्राइंग पिक्चर, पिक्चर को जो है ड्राइंग करना, या प्रोसेस और मेमोरी मैनेजमेंट। तो राइट आंसर इसका क्या है? ऑपरेटिंग सिस्टम का कार्य जो है होता है प्रोसेसिंग करना और मेमोरी को मैनेजमेंट करना। तो ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ पर करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, पांचवा क्वेश्चन है, Which shortcut key is use to refresh Windows desktop? Windows के डेस्कटॉप को जो है रिफ्रेश करने की शॉर्टकट कुंजी जो है क्या होती है? तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है। इसकी शॉर्टकट कुंजी क्या होती है? एफ फाइव होती है। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर है, Which act as an intermediate between a user and computer, यानी कि कौन उपयोगकर्ता और कंप्यूटर के बीच एक मध्यवर्ती के रूप में जो है कार्य करता है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। और कंप्यूटर और यूजर के बीच में कौन कार्य करता है? ऑपरेटिंग सिस्टम कार्य करता है। तो करेक्ट आंसर है option number D. M S Office क्या है? ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, सातवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एम एस एक्सेल में टेक्स्ट फंक्शन है? टेक्स्ट फंक्शन के अंतर्गत जो है इनमें से कौन सा है? तो यहाँ पर कौन सा है टेक्स्ट फंक्शन के अंतर्गत? नाउ फंक्शन की का यूज जो है हम जब डेट और टाइम दोनों को जो है लाना चाहते हैं एम एस एक्सेल की वर्कशीट में, तो यहाँ पर जो है नाउ फंक्शन का यूज किया जाता है। काउंट फंक्शन के अंतर्गत जो है आप सभी जो है नंबरों की काउंटिंग करते हैं। और यहाँ पर जो टेक्स्ट फंक्शन है ये है मिड फंक्शन। मिड फंक्शन जो है ये टेक्स्ट फंक्शन के अंतर्गत जो है आता है। तो right answer option number A हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठ देखिए, एम एस एक्सेल में डायलॉग बॉक्स के रूप में सेव को खोलने के लिए ए, किस फंक्शन का उपयोग यहाँ पर किया जाता है? सेव डायलॉग बॉक्स को खोलने के लिए किसका यूज करते हैं? एफ ट्वेल्व का यूज करते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर पूछा गया है, एक्सेल स्क्रीन में विंडो के ऊपर जो है कौन सा बार होता है? जो एम एस एक्सेल की सब स्क्रीन होती है, इसमें जो है जो सबसे ऊपर होता है, यहाँ पर देखिए एम एस एक्सेल लिखा होगा, इसके ऊपर यहाँ पर जो है नीचे आपका जो है टास्क बार हो गया, और जो सबसे ऊपर होता है ये टाइटल बार होता है। तो यहाँ पर जो और स्क्रॉल बार जो है साइड में होता है, स्क्रॉल बार साइड में होता है, आ, केवल जो है दाहिने किनारे होता है स्क्रॉल बार। तो यहाँ पर टाइटल बार होता है सबसे ऊपर। तो यहाँ पर सी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दसवां देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक्सेल में दिनांक और समय फंक्शन होता है? मैंने आप सभी को बताया था नाउ फंक्शन का यूज जो है दिनांक और समय को दोनों को जो है इंटर करने के लिए किया जाता है। जैसे ही आप इक्वल लगाएंगे, इसके बाद जो है नाउ लिखेंगे, now function inter मारेंगे तो आप सभी के सामने जो है डेट टाइम, आज जो कंप्यूटर में आपकी डेट और टाइम सेट होगा वो अपने आप जो है आपके एक्सेल में जो है टाइप हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, what is the maximum limit of the column in M S Excel 2010। तो एम एस एक्सेल 2010 में जो है मैक्सिमम कॉलम की जो है संख्या कितनी है? तो ये कितनी है? ये है सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए बारह नंबर का है, which one the following will be start the sign M S Excel 2010। निम्नलिखित में से कौन एक्सेल 2010 में जो है इक्वल चिन्ह से शुरू होता है? तो यहाँ पर बराबर का चिन्ह की शुरुआत जो है कब होती है? जब जो है फार्मूला को टाइप कर रहे हैं तो इक्वल का चिन्ह लगाते हैं। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, which combination of key use to select all slide from current slide of the first slide. यानी कि वर्तमान स्लाइड से पहले स्लाइड तक सभी स्लाइड को चयन करने के लिए कुंजी के किस संयोजन का यूज किया जाता है? Alt plus home, control plus home, shift plus home या टैब प्लस होम। तो यहाँ पर किसका यूज करते हैं? Option number C shift plus home का यूज यहाँ पर किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर चौदह नंबर का है, निम्नलिखित में से कौन सा पावर पॉइंट 2010 प्रेजेंटेशन का फाइल विस्तार है? चाहे 2010 हो गया, चाहे 2016 हो गया, चाहे 2019 हो गया। और एम एस पावर पॉइंट 2010 का विस्तार क्या होगा? Dot P P T X होगा। तो यहाँ पर जितने 2010 पूछे, 2016 पूछे, 2019 पूछे, सभी का जो है पी पी टी एक्स होता है, dot P P T X.
क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए, Which key use to the stop the PowerPoint. PowerPoint presentation को रोकने के लिए किस कुंजी का यूज किया जाता है? तो यहाँ पर ई एस सी बटन को प्रेस किया जाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन देखिए, ऑप्टिकल डिस्क पर डेटा रिकॉर्ड करने के लिए किस प्रकार का आ, किस प्रक्रिया का उपयोग किया जाता है? बर्निंग, रीडिंग, एक्सेप्टिंग, एक्सेसिंग। तो यहाँ पर राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। सत्रह नंबर का है टिपिकल डीवीडी, टाइपिकल डीवीडी की जो है क्षमता कितनी होती है? तो ये कितनी होती है? Option number D correct answer है four point seven G B इसकी जो है क्षमता होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, बायोस क्या होता है? तो बायोस क्या है? फर्मवेयर है, हार्डवेयर है, मिडलवेयर है, सॉफ्टवेयर है। तो ये जो है फर्मवेयर क्या है? बायोस क्या होता है? फर्मवेयर होता है। Option number A correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, नीरो स्टार्ट स्मार्ट का उद्देश्य जो है क्या होता है? Format hard hard drive disk, burn CD या डीवीडी, या फॉर्मेट पेन ड्राइव, या फिर फॉर्मेट सीडी और डीवीडी। तो इसका काम होता है बर्न सीडी और डीवीडी। बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। बीस नंबर का क्वेश्चन देखिए, ब्रॉडकास्टिंग के लिए ब्लूटूथ द्वारा किस प्रणाली का उपयोग किया जाता है? सैटेलाइट का, माइक्रोवेव का, टेलीफोन लाइनों का या रेडियो तरंगे का। तो यहाँ पर जो है रेडियो वेव का यूज किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आज के डेट में जो है आप सभी को ट्वेंटी क्वेश्चन बताए गए हैं। उम्मीद है आप सभी को यह वीडियो पसंद आया होगा। तो ऐसे ही वीडियो अगर आप चाहते हैं तो कमेंट करके एक बार जो है अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। चैनल पर नए सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को जो है शेयर करिएगा, ताकि आप सभी के लिए जो है ऐसी ही वीडियो आप सभी के लिए मैं लाता रहूँ। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching this video.